Hi friend, welcome back to my channel. आज हम आपको बहुत ही टेस्टी गोभी का पराठा बनाना सिखाएंगे, जो खाने में तो यूनिक होगा टेस्ट में, पर इसमें आप बहुत ही ज़्यादा स्टफिंग कर सकेंगे। और जो कि मक्के, रागी और बाजरे का पराठा है, फिर भी ये बिल्कुल फटेगा नहीं। स्टफिंग आप दो से ढाई गुना कर सकते हैं आटे की लोई से। चलिए हम इसके लिए आटा ले रहे हैं, मिक्स आटा, रागी, बाजरा और चने का आटा, यानी साबुत चने का आटा। और इसके अंदर हमने थोड़ी सी रागी भी पीसी है। गरम मसाला आप डाल दीजिए इसके अंदर, चुटकी भर हल्दी और नमक डालकर गुनगुने पानी से इसका आटा हम लगाएंगे। आटा लगाते समय आप पानी धीमे धीमे डालिएगा। मक्का और बाजरा रागी होने के कारण ये थोड़ा ज़्यादा पानी खींचता है, यानी एक कप डेढ़ कप आटे में एक कप पानी लग गया है, दो चम्मच और पानी लगेगा। इसका हम सॉफ्ट डो बनाएंगे। रोटी के डो से भी सॉफ्ट डो हमें बनाना है। ये ग्लूटेन फ्री आटा है, हेल्दी भी काफ़ी होता है। कब्ज की शिकायत जिन लोगों को होती है या शुगर पेशेंट हैं, इस तरह के आटे उन्हें अपने डाइट में शामिल करना चाहिए डेली, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत कम होती है। टेन मिनट्स रेस्ट के लिए रखेंगे। तब तक हमने एक गोभी ली है बड़ी साइज़ की, उसे धुलकर अच्छे से हम क्रश करेंगे। इसमें ही हमें एक इंच अदरक भी लेनी है। जो बड़े टुकड़े हमारे गोभी के निकले उन्हें अलग कर लें। साल्ट डालेंगे और इसमें हम गरम मसाला डालें, या तो सौंफ, जिंजर, जीरा और का पाउडर हमने डाला है काली मिर्च के साथ। थोड़ी सी हल्दी भी हम इसके अंदर क्रश कर रहे हैं, कच्ची हल्दी। हमें इनमें बाइंडिंग एजेंट डालना होगा। बाइंडिंग एजेंट में हम भुने चने का बेसन डाल रहे हैं। अगर भुने चने का बेसन ना हो तो आप बेसन भून लीजिए। इसमें हम तीन चिली हरे लहसुन और धनिया यूज़ कर रहे हैं। आपके पास दिल लीव्स हो या पालक हो तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। दस मिनट बाद हम आटे को फिर एक मिनट मसल लेंगे। मसलने के बाद इस सॉफ्ट डेढ़ कप आटे में हम पाँच लोई बनाएंगे या मोटे-मोटे पाँच पराठे होंगे। इसे साइड से हम पतला करेंगे और बीच में मोटा रहने देंगे। इसके बाद नमक डालने के कारण, बेसन के कारण पानी सोख कर लेगा, यानी भुने हुए बेसन के कारण, और अच्छे से बाइंड हो जाएगा। बाइंड होने के बाद हम इसमें ढाई गुना करीब मसाले ले रहे हैं, यानी गोभी स्टफ़ की हुई करेंगे। आप चाहें तो इस तेल और जीरा का तड़का देके इसे थोड़ा भून भी सकते हैं, पर इस तरह से आप कच्ची गोभी का बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। साइड से हम हाथों की सहायता से पतला कर लेंगे।
फिर हल्का बेलन चलाते हुए हम इसके पराठे बनाएंगे। जब हमें थोड़ा सा गीला लगे तो हम फिर से इस पे आटा या पैथन लगा देंगे अपने, और धीमे धीमे बेलते हुए अपने पराठे को तैयार करेंगे। पराठा हमारा मोटा है क्योंकि स्टफिंग ज़्यादा है। तवा गरम होते ही घी डालेंगे या तेल, उसके बाद हम मीडियम फ्लेम पे इसे सेकेंगे कुरकुरा। अगर आप तेल या घी नहीं लगाना चाहते हैं तो बिना तेल घी के जैसे रोटी सेकी जाती है वैसे भी आप सेक सकते हैं। इत बहुत ही टेस्टी होगा। इसे आप चटनी, दही या टम या अचार के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी पराठा है। इसी तरह हम सारे पराठे अपने सेक कर तैयार करेंगे। अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो हल्का सा मक्खन लगाकर आप इसे सेक सकते हैं और आपको बहुत ही टेस्टी और यम्मी ब्रेकफास्ट में आप ले सकते हैं या लंच में या डिनर में इस पराठे को। उम्मीद है आ, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसके साथ मैंने मिर्च वाली हरी मिर्च का अचार यानी जो चटनी है उसे भी लिया है और थोड़ी सी दही और मक्खन के साथ इसे सर्व करूँगी। नेक्स्ट रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं। Thank you. एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये यम्मी एंड क्रिस्पी पराठा आपको कैसा लगा।